दोस्तों, क्या आपका बॉक्स हैंग हो गया है या आपका d2h logo stuck हो गया है? आप बार बार टीवी को बंद करके ऑन करते हैं और आपका d2h logo आ करके 20, 25, 23 के ऊपर चिपक जाता है स्क्रीन के ऊपर और फिर इससे ऊपर आगे नहीं बढ़ता है। दोस्तों, अगर आपके यहाँ d2h का बॉक्स लगा हुआ है तो मैं इसका आपको पूरा पूरा सोल्यूशन बताऊंगा कि कैसे आप इस परेशानी से बहुत ही आसानी से बाहर निकल सकते हैं। अगर आप इसी तरह की अच्छी अच्छी जानकारियाँ चाहते हैं तो फ्रेंड्स हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, क्योंकि फ्रेंड्स इस चैनल पर आपको इस तरह की नई नई वीडियो हमेशा मिलती रहती हैं। जैसा कि फ्रेंड्स देख पा रहे हैं, हमारे सामने ये videocon d2h का बॉक्स लगा हुआ है और इस पर दोस्तों हमारा d2h का लोगो जो है वो हैंग हो चुका है और ये 23 के ऊपर नहीं लोडिंग ले रहा है, जिसके कारण फ्रेंड्स हमारे चैनल नहीं चल पा रहे हैं। अब मैं बताता हूँ फ्रेंड्स आपको ऐसी परिस्थिति में क्या करना होगा। दोस्तों, सबसे पहले आपको एक बार पावर को ऑफ़ करना है और उसके बाद आपको फिर से पावर को ऑन कर देना है। तो फ्रेंड्स देख पा रहे हैं हमारा बॉक्स ये ऑन हो रहा है और ये देखिए फ्रेंड्स हमारी स्क्रीन ओपन हो चुकी है। अब फ्रेंड्स आपका बॉक्स यहाँ से पूरा पूरा लोडिंग होना चाहिए। अगर फ्रेंड्स आपका बॉक्स पूरा पूरा लोडिंग नहीं ले रहा है, फिर आपका वहीं पे जाके अटक गया है, ऐसी स्थिति में फ्रेंड्स आप छत के ऊपर पहुंच जाते हैं और अपनी डिस्क को इधर उधर राइट लेफ्ट घुमाने लगते हैं। तो फ्रेंड्स इस तरह से डिस्क घुमाने से आपके d2h लोगो की हैंगिंग के प्रॉब्लम में कोई भी अंतर नहीं आएगा और फ्रेंड्स जो आपके सिग्नल आ रहे थे वो भी आपके चले जाएंगे। तो फ्रेंड्स आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको बॉक्स के बैक साइड में जो डिस्क केबल का कनेक्शन लगा होता है उसको आपको ओपन करना है और ओपन करने के बाद फ्रेंड्स आपको फिर से उसको अच्छी तरह से टाइट कर देना है। दोस्तों, अधिकतर जो प्रॉब्लम होती है बॉक्स के हैंगिंग की या d2h के लोगों के हैंगिंग की, तो फ्रेंड्स इसी कारण से आती है। तो आपको इस कनेक्टर को अच्छी तरह से टाइट करना है। टाइट करने के बाद फ्रेंड्स आपको बॉक्स को एक बार ऑफ़ कर देना है और ऑफ़ करके उसको फिर से ऑन करना है। अब फ्रेंड्स जैसे ही आपकी बॉक्स की नीली लाइट ऑन हो और आपकी स्क्रीन के ऊपर इस तरह से जैसे ही लोगो आए, आपको तुरंत ही रिमोट से एक सीक्रेट कोड जो मैं आपको अभी बताऊंगा उसको आपको 5-6 बार लगातार आपको जल्दी जल्दी प्रेस करना है। तो फ्रेंड्स हमारा सीक्रेट कोड ये रहा। सीक्रेट कोड है फ्रेंड्स ग्रीन 05 म्यूट। आपको ये 4 बटनें बहुत जल्दी जल्दी प्रेस करनी है। जैसे ही आपकी लोडिंग स्टार्ट होती है आपको रिमोट से ग्रीन 05 म्यूट, ग्रीन 05 म्यूट, ग्रीन 05 म्यूट आपको 4-5 बार लगातार आपको प्रेस करना है। अब दोस्तों जैसे हमारा बॉक्स स्टार्ट होगा, यानी कि हमारी रेड और नीली लाइट जैसे ही ब्लिंकिंग बंद होगी, नीली लाइट जलना स्टार्ट हो जाएगी। हम फ्रेंड्स तुरंत फटाफट ये ग्रीन 05 म्यूट बटन प्रेस करेंगे। तो फ्रेंड्स मैं लगातार इसको दबाना स्टार्ट कर रहा हूँ। जैसा कि हमारा स्क्रीन के ऊपर लोगो आ चुका है। अब फ्रेंड्स मैं फटाफट इसको प्रेस कर रहा हूँ। अभी आप देखिएगा कि हमारा ये जो d2h logo hang हो रहा था, ये प्रॉब्लम हमारी हमेशा के लिए सॉल्व हो जाएगी। देखिए फ्रेंड्स हमारी लाइन ये आगे बढ़ चुकी है। देखिए फ्रेंड्स ये हमारी लास्ट तक आ चुकी है। दोस्तों पूरी वीडियो देखना, वरना आप ये पूरा प्रोसेस नहीं कर पाएंगे। फ्रेंड्स अभी मैं आपको एक और चीज़ बताऊंगा। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप देख पा रहे हैं हमारी ये लाइन पूरी हो चुकी है। अब हमारा बॉक्स यहाँ से रिबूट होगा। तो देखिए फ्रेंड्स ये बॉक्स हमारा ऑन हो रहा है। फिर से हमारी स्क्रीन की लाइट जो है ब्लू हो चुकी है और अभी हमारा इस पर d2h का लोगो आएगा। ये देखिए फ्रेंड्स हमारा d2h का लोगो आ चुका है। और फ्रेंड्स देखिए हमारी यहाँ पर लोडिंग चल रही है। और फ्रेंड्स ये जो अभी यहाँ तक जा रही थी अब ये पूरी जाएगी और इसके बाद हमारा बॉक्स चालू हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स हमारा बॉक्स इस तरह से ऑन हो जाएगा। अब फ्रेंड्स आपके सामने नेक्स्ट स्क्रीन कुछ इस तरह से आएगी। यहाँ पर आपके चैनल स्कैन होने लगेंगे। अगर फ्रेंड्स आपको यहाँ पे नीचे नीचे सिग्नल क्वालिटी और सिग्नल स्ट्रेंथ नहीं मिलती है तो फिर फ्रेंड्स आपका ये जो बॉक्स है यहाँ पे नो सिग्नल एरर दिखाएगा और आपके टीवी स्क्रीन के ऊपर नो सिग्नल फाउंड की एरर आती रहेगी। तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पे सिग्नल स्ट्रेंथ और सिग्नल क्वालिटी दोनों ही लानी होगी, तभी आपके यहाँ पे चैनल आएंगे और आपके चैनल स्कैन होंगे। अब फ्रेंड्स आपको सिग्नल लाने के लिए दो मोबाइल लेने होंगे। एक मोबाइल आप टीवी सेट के सामने रखेंगे और दूसरा मोबाइल छत के ऊपर ले जाएंगे और छत पर ले जा कर के आप अपनी डिश को सेट करेंगे। जब भी आपके फ्रेंड्स आपके पूरे यहाँ पे सिग्नल आ जाए, यानी आपके दोनों सिग्नल आपके ग्रीन हो जाएं, तभी आपको छोड़ना है। दोस्तों जब छत के ऊपर आप आएंगे तो आपको बहुत सारी डिश लगी दिखाई पड़ेंगी। आपकी जिधर की सारी डिशें लगी हुई हैं आपको उसी डायरेक्शन में आपको डिश को मूवमेंट करना है। थोड़ी सी फ्रेंड्स आप कोशिश करेंगे तो आपको d2h का सिग्नल बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। और फ्रेंड्स आपको सिग्नल को तब तक एडजस्ट करना है जब तक कि आपके सिग्नल ग्रीन नहीं हो जाते हैं। अगर फ्रेंड्स फिर भी आपकी प्रॉब्लम रहती है तो आप डिश का स्क्यू एंगल सेट करें। दोस्तों डिश का एंगल अलग अलग जगह के हिसाब से अलग अलग होता है, इसलिए अपने हिसाब से, अपने यहाँ के हिसाब से अपनी डिश का स्क्यू एंगल सेट करें। अब फ्रेंड्स हमारे यहाँ का जो है डिश का videocon d2h का जो स्क्यू एंगल है वो -15 है, तो मैंने इसको -15 पे सेट कर दिया है। अब फ्रेंड्स मैं इसको घुमा रहा हूँ। अब फ्रेंड्स हमें सिग्नल कहीं ना कहीं यहाँ पे मिल जाएगा। जैसे फ्रेंड्स हमें मिल जाएगा सिग्नल वैसे हम डिश को रोक देंगे। तो फ्रेंड्स हमारा यहाँ पे सिग्नल मिल चुका है। अब फ्रेंड्स यहीं पे हम अच्छी तरह से इसको एडजस्ट करेंगे ताकि हमारे दोनों ऊपर और नीचे के दोनों लाइनें हमारी ग्रीन हो जाएं।
दोस्तों हमें d2h का सिग्नल मिल चुका है। जैसा कि फ्रेंड्स आप देख पा रहे हैं कि हमारे मोबाइल के अंदर दोनों लाइनें सिग्नल क्वालिटी और सिग्नल स्ट्रेंथ दोनों ही पूरी तरह से ग्रीन हो चुकी हैं। अब फ्रेंड्स हम नीचे चलते हैं। अब नीचे चलने के बाद आपको एक स्टेप और करना पड़ेगा, वो मैं आपको बताता हूँ। जैसा कि फ्रेंड्स आप देख पा रहे हैं हमारे टीवी के ऊपर पूरे सिग्नल फुल ग्रीन आ चुके हैं। अब फ्रेंड्स आपको क्या करना होगा वो मैं आपको बताता हूँ। अब फ्रेंड्स आपको बॉक्स को ऑफ़ कर देना होगा। बॉक्स को ऑफ करके आप जैसे ही ऑन करेंगे तो आपके सामने फिर इस तरह से लोडिंग होने लगेगी और उसके बाद फ्रेंड्स आपके चैनल भी स्कैन होना स्टार्ट हो जाएंगे और आपके सारे चैनल आ जाएंगे। अगर फ्रेंड्स आपके चैनल स्कैन नहीं होते हैं, एक बार अपने बॉक्स का पावर ऑफ करना है और जैसे ही फ्रेंड्स आपकी नीली लाइट ऑन हो यानी आपका लोगो लोडिंग स्टार्ट हो, आपको तुरंत ही फटाफट वही secret code green 05 mute green 05 mute फटाफट 4-5 बार आपको बिना रुके हुए दबाना है और आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी और आपके चैनल स्कैन होना स्टार्ट हो जाएंगे। जैसा कि फ्रेंड्स आप देख पा रहे हैं, पहले यहाँ पर सिग्नल नहीं आ रहे थे तो यहाँ पे नो चैनल फाउंड लिख के आ रहा था। अब फ्रेंड्स यहाँ पे सिग्नल आ रहे हैं तो हमारे चैनल यहाँ पे स्कैन होना स्टार्ट हो चुके हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपकी डिस्क के ऊपर नो सिग्नल या नो सिग्नल प्रॉब्लम का एरर भी आता है और आप सिग्नल सेट करना चाहते हैं तो इस तरकीब से फ्रेंड्स आप अपने सिग्नल को भी सेट कर सकते हैं और अपना बॉक्स चालू कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स हमारे यहाँ पे टोटल 476 चैनल स्कैन हो चुके हैं और अभी ये बॉक्स बंद होकर के फिर से एक बार ऑन होगा, रिबूट होगा और आपके चैनल चालू हो जाएंगे। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें और फ्रेंड्स घंटी दबाना मत भूलें ताकि आपको नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। दोस्तों अगर आप कोई भी अन्य जानकारी चाहते हैं तो कमेंट करें, मैं आपको उसका रिप्लाई दूंगा। दोस्तों आप अपनी प्रतिक्रिया अवश्य दें, इससे मुझे काफ़ी मोटिवेशन मिलता है। दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।